पुरातन महत्व प्राप्त शहर सारस्वतपुर, जो आज सावनेर शहर के नाम से जाना जाता है, या कोलार नदी के तट पर स्थित भव्य हेमाडपंथी मंदिर और परिसर महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर रोशनाई से जगमगा उठा है। तीसरे चरण के corona में कमी के चलते सरकार द्वारा कोविड नियमों को कुछ शिथिल करने से पिछले दो वर्षों से corona का दंश झेल रहे शिव भक्त इस वर्ष चराचर में वास करने वाले भगवान शिव का दर्शन करने को आतुर हैं।
जैमिनी अश्वमेघ इस पौराणिक ग्रंथ के अनुसार यमराज की ससुराल सावनेर शहर यह ऐतिहासिक और पौराणिक नगरी सारस्वतपुर है। द्वापर युग में महाभारत युद्ध के उपरांत पांडवों ने दिग्विजय हेतु छोड़ा गया श्यामकर्ण नामक अश्व उत्तर भारत से दक्षिण की ओर जाते हुए सामने नगरी के सीमा में पहुँचने पर तत्कालीन राजा वीरकर्मा के पुत्रों ने उसे रोककर पांडवों को युद्ध के लिए ललकारा और पाँचों पुत्र उस युद्ध में वीरगति को प्राप्त होने पर राजा वीर वर्मा की पुत्री मालिनी, जो कि शिव भक्त थी, उसने युद्ध को जारी रखते हुए पांडव सेना में भगदड़ निर्माण कर तहस नहस कर दी। यह वृतांत नारद मुनि द्वारा भगवान श्री कृष्ण को पता चलने पर उन्होंने खुद मध्यस्थता कर इस युद्ध को रुकवाकर शिवभक्त मालिनी का विवाह यमराज से करवाया। कोलार नदी के तट पर आज भी शिवभक्त मालिनी द्वारा तैयार किया गया बालू का शिवलिंग और उस पर हेमाडपंथी कारीगरों द्वारा भव्य निर्माण किया हुआ मंदिर श्रद्धालुओं के लिए आस्था का केंद्र बना हुआ है। यहाँ की मांगी हुई हर मनोकामना यथाशीघ्र पूर्ण होती है, ऐसी आस्था प्रचलित है। महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर हर वर्ष शिव मंदिर देवस्थान ट्रस्ट द्वारा रामायण, महाभारत, भागवत गीता आदि का भव्य आयोजन कर इस अवसर को महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। किंतु कोविड संक्रमण को देखते हुए महाशिवरात्रि का यह आयोजन कोविड 19 के दिशा निर्देशों के अधीन रहते मनाया जा रहा है। सावनेर शहर तालुका ही नहीं तो संपूर्ण विदर्भ से पधारे हजारों हजार शिव भक्तों की उपस्थिति इस आयोजन को विशाल मेले में परिवर्तित करता है। एक मार्च को संपन्न होने वाले महाशिवरात्रि महोत्सव हेतु मंदिर परिसर को अत्यधिक रोशनाई से सजाया जा रहा है। शिव मंदिर की रोशनाई के प्रतिबिंब को करीब से बहने वाली कोलार नदी के जल में देखने का आनंद श्रद्धालुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। शिव मंदिर देवस्थान ट्रस्ट द्वारा महाशिवरात्रि के अवसर पर आयोजित होम हवन, महाप्रसाद वितरण आदि के आयोजन हेतु ट्रस्ट के अध्यक्ष नरसिंह हजारी, सचिव लोकेश सेवके, विश्वस्त किशोर पटेल, एडवोकेट चंद्रशेखर बरेठिया, एडवोकेट भूपेंद्र पूरे, मनोज वसवार, आत्माराम कमाले, नामदेव सावजी, श्री किशन महदोले आदि परिश्रम ले रहे हैं। सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।